अक्सर हम लोग बात करते हैं ना कैसे Hollywood को देखकर इंडियन मूवीज बनाई जाती हैं, लेकिन कभी इसका उल्टा होगा ये सोचा था। भगवत गीता इंडियन हिस्ट्री का गोल्डन चैप्टर शायद किसी को अंदाजा भी नहीं होगा, ये एक दिन Hollywood की बिग बजट फिल्म को आगे बढ़ाने का रास्ता दिखाएगी। christopher nolan दुनिया के सबसे बड़े स्टोरी टेलर वाली लिस्ट में एकदम ऊपर है ये नाम। हीरो हीरोइन छोड़ो, सिर्फ डायरेक्टर के नाम पे थिएटर हाउसफुल कर देना, वो भी इंडिया में, ये पावर है इनका। इस बार ये कुछ अलग लेकर आए हैं, ना तो सुपर हीरो वाली खतरनाक कहानी होगी और ना ही स्पेस में जाके किसी दूसरी अलग दुनिया के दर्शन करवाए जाएंगे आपको। oppenheimer ये जो फिल्म है ना, ये आज तक सबसे कम christopher nolan स्टाइल वाली फिल्म लगेगी आपको। बंदे ने खुद को चैलेंज कर दिया है इस बार। महाभारत के युद्ध में अर्जुन के सामने श्री कृष्ण अपने विश्व रूप में सामने आते हैं, जिसको देखकर खुद अर्जुन ही डर जाते हैं। इस चीज को भगवत गीता के अंदर संस्कृत में पढ़ता है एक अमेरिकन साइंटिस्ट, और यहाँ से खुद को वो इतना ताकतवर मानने लगता है कि पब्लिक प्लेटफॉर्म पे वो एक स्पीच देता है जिसमें बोला जाता है कि मैं अब मौत बन चुका हूँ, पूरी दुनिया खत्म कर सकता हूँ। और हुआ भी यही। आज से ऑलमोस्ट 80 साल पीछे जापान के अंदर हिरोशिमा और नागासाकी दो बड़े बड़े शहरों पे एटॉमिक बॉम्ब गिराए जाते हैं। जापान के अंदर एक अमेरिकन जहाज उड़ता हुआ जाता है और आसमान से कोई चीज नीचे गिरती है, उसके बाद सत्तर अस्सी हजार लोग एक बार में मारे जाते हैं। रिजल्ट ऐसा भयानक था कि आज 80 साल बाद भी वहां जब कोई बच्चा पैदा होता है ना, तो रेडिएशन का असर देखा जा सकता है उसके शरीर पे। लेकिन बहुत कम लोग जानते होंगे ये एटॉमिक बॉम्ब को बनाया कैसे गया और बनाया भी किसने, वो भी किस तरीके से। oppenheimer इस फिल्म का नाम और वो साइंटिस्ट जिसने पूरी दुनिया को खत्म करने की ताकत सिर्फ कुछ मुट्ठी भर लोगों के हाथों में पकड़ा दी। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि खुद ये साइंटिस्ट अमेरिका के प्रेसिडेंट से जाकर मिलता है और इस बॉम्ब पे रोक लगाने की मांग करता है। खुद इसकी बीवी इसकी आंखों में झांक कर बोलती है, तुमने जो किया उसके लिए दुनिया तुम्हें कभी माफ नहीं करेगी, हीरो नहीं विलन बनोगे तुम। और कमाल की बात जानते हैं, इस एटॉमिक बॉम्ब का कनेक्शन हिस्ट्री के दो बड़े बड़े नामों के साथ भी जुड़ा है जिनको आप पक्का जानते होंगे। एडोल्फ हिटलर। अगर ये खुद को गोली नहीं मारते ना तो पक्का इस एटॉमिक बॉम्ब का पहला शिकारी खुद बनते, तैयारियां ऐसी ही थी। और दूसरा नाम द ग्रेट एल्बर्ट आइंस्टाइन, इन्होंने इस एटॉमिक बॉम्ब वाले आइडिया के अंदर दुनिया को खत्म होते हुए देखा था, oppenheimer को वार्निंग भी दी थी। देखो, इस फिल्म का हाइप उसी वक्त बन गया था जब ये न्यूज चारों तरफ लीक होती है कि christopher nolan अपनी अगली फिल्म में रियल बॉम्ब फोड़ने वाले हैं। जी हाँ, बिना किसी सीजीआई इफेक्ट और वीएफएक्स का इस्तेमाल किए एक असली बॉम्ब तैयार करना और उसको कैमरा के सामने रिकॉर्ड करके थिएटर तक लाना। लोग समझ गए नोलन पगला गए हैं और इस बार थिएटर में शायद कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जिसको जिंदगी भर कभी नहीं भूल पाएगा कोई भी। लेकिन मैं आपको ज्यादा ऊंचे ऊंचे सपने नहीं दिखाऊंगी, सीधा बोल देती हूँ फिल्म एक्चुअली वैसी नहीं है जैसा आप बाहर से इसको सोच रहे हो। आप टिकट्स खरीद रहे हो थिएटर के अंदर बैठकर एटॉमिक बॉम्ब को फील करने के लिए, उसका धमाका कितना बड़ा होगा, कितना भयानक होगा। बट एक्चुअली फिल्म हिरोशिमा और नागासाकी पे गिराए गए एटॉमिक बॉम्ब्स के बारे में है ही नहीं। इसका फोकस, सेंटर और स्टोरी तीनों खुद oppenheimer ही हैं। नोलन इस बार कोई एक्सपेरिमेंटल सिनेमा नहीं दिखाएंगे आपको, ये पूरी तरह एक बायोपिक फिल्म है जिसका 50% एक कोर्ट रूम ड्रामा स्टाइल में प्रेजेंट किया गया है। अब यार जिस इंसान के हाथों पे लाखों लोगों का खून होगा उसकी लाइफ में कंट्रोवर्सीज तो पक्का होंगी, बस ये लाइफ यही दिखाई गई है इस फिल्म में। ये एटॉमिक बॉम्ब वगैरह तो बस इस लाइफ का 1% हिस्सा है, बाकी 99% फिल्म आपको एक बायोपिक ड्रामा की तरह दिखाई जाएगी जो काफी लोगों को बोरिंग भी लग सकती है।
और फ्रैंकली बोलूँ, अगर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, हिस्ट्री इन सब में ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं है ना, तो पूरी फिल्म सर के ऊपर से जाने वाली है गुरु। हाँ, लेकिन पिछली christopher nolan मूवीज की तरह आपको इस फिल्म को समझने के लिए दिमाग ज़्यादा नहीं लगाना पड़ेगा। सिंपल है लेकिन साइंटिफिक है। एकदम ऑनेस्टली बता देती हूँ, oppenheimer एक डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में शूट की गई फिल्म है। छोटी छोटी डिटेल्स को एक साथ जोड़कर सिनेमा बनाया है। इसमें फन नहीं मिलेगा, एंटरटेनमेंट नहीं होगा और मास सिनेमा टाइप का एनवायरनमेंट भी नहीं है अंदर। पढ़ाई लिखाई वाली फीलिंग आएगी। अब तुम खुद सोच लो, तीन घंटे की हिस्ट्री क्लास स्कूल में पढ़ाई जा रही है, मजा सिर्फ उसको आएगा जो इस बारे में पढ़ना चाहता है, बाकी लोग जिंदा लाश बन जाएंगे। ऐसा भी लगा मुझे कई जगह पे oppenheimer एक पॉलिटिकल फिल्म बन गई है। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हैं उस बारे में, रिपीट होती हैं तो बोरिंग लगती हैं। शायद नोलन का कोई पर्सनल इंटरेस्ट होगा, आइडियोलॉजी वगैरह, अगर इसको सिनेमा से वो दूर रखते तो ये फिल्म थोड़ी छोटी होती और इंटरेस्टिंग ज्यादा लगती। एक कन्फेशन करना चाहूंगी मैं, पता नहीं कितने लोग इस बात से एग्री करेंगे, लेकिन बोलना जरूरी है। अपने इंडिया में एक फिल्म आई थी रॉकेटरी, एकदम बेहतरीन कहानी थी, real life based, scientist Nambi Narayan की लाइफ को शोकेस किया था अंदर। इंडिया को स्पेस तक ले जाने वाला मास्टरमाइंड कैसे एक देशद्रोही बता दिया जाता है, उसकी पर्सनल लाइफ कंट्रोवर्सीज को सॉल्व करना सिनेमा के रास्ते। मुझे ना oppenheimer देखते वक्त रॉकेटरी की बहुत याद आ रही थी, काफी सारी सिमिलैरिटीज हैं कहानी बताने और दिखाने के तरीके में। और शायद कुछ लोग यकीन नहीं करेंगे, बिल्कुल एग्री भी ना करें, लेकिन मुझे पर्सनली रॉकेटरी एक ज्यादा कंप्लीट फिल्म लगी oppenheimer के कंपैरिजन में। अब ऐसा हो सकता है कि वो फिल्म हमारी खुद की लैंग्वेज में थी, हमारे खुद के साइंटिस्ट पर बेस्ड थी, इसीलिए ज्यादा कनेक्ट किया मैंने, फील हुआ तो बता दिया बस। रॉबर्ट डाउनी जूनियर को आयरन मैन वाले कैरेक्टर में देखने की आदत है ना आपको, उनके फैंस इस फिल्म को देखकर एकदम शॉक्ड रह जाएंगे। इस बात को क्रिस्टोफर ने एकदम छुपा कर रखा है, लेकिन फिल्म के अंदर रॉबर्ट डाउनी जूनियर एक जोकर कार्ड की तरह हैं। फिल्म में जिस सीन के अंदर इनको जैसा दिखना हो, कभी कॉमेडी ह्यूमर, कभी साइंटिस्ट वाला दिमाग और क्लाइमैक्स में एक cold villain, smart genius evil. और अब अपने पीकी ब्लाइंडर और cillian murphy, हाँ सिलियन नहीं है किलियन ही है, ये डाउट क्लियर करने के लिए नोलन को एक थैंक यू तो बनता है। मुझे नहीं पता था आज से पहले रियल लाइफ oppenheimer कैसे दिखते होंगे और शायद अब मैं जानने में इंटरेस्टेड भी नहीं हूँ, क्योंकि cillian murphy ने जिस तरीके से इनके कैरेक्टर को प्ले किया है, लाइफ टाइम मेरी आंखों में oppenheimer नाम सुनते ही इनका चेहरा आएगा। लिटरली आप बंदे की आंखों में पूरी फिल्म देख सकते हो। अंदर डर है बहुत सारा, खुद पे गुस्सा भी है, लेकिन एक साइंटिस्ट वाला घमंड भी है वहां पे। अब यार oppenheimer एज टोटल फिल्म कितना पसंद आएगी लोगों को, इस बात की गारंटी मैं नहीं ले सकती, लेकिन cillian murphy और Oscar की ट्रॉफी, हियर वी गो। तो यार मेरी तरफ से oppenheimer को मिलेंगे पांच में से पूरे चार स्टार्स। पहला एटॉमिक बॉम्ब, वो भी थिएटर में एक्सपीरियंस करना, इससे यूनिक कॉन्सेप्ट कुछ हो सकता है। दूसरा, फिल्म खत्म होने के बाद ये डिसाइड ना कर पाना कि जिसकी कहानी देखी वो हीरो था या रियल लाइफ विलन, ये कंफ्यूजन दमदार कहानी ने पैदा किया। तीसरा, cillian murphy ही पिछले जन्म में oppenheimer थे, ये बात साबित करने वाली परफॉर्मेंस। और रॉबर्ट डाउनी जूनियर का जोकर कार्ड परफॉर्मेंस, हाथ पैर की लड़ाई से ज्यादा मजा आया दिमाग की राइवलरी में। चौथा, पूरे तीन घंटे की फिल्म में आपको लिटरली लगेगा हम लोग सौ साल पीछे चले गए हैं। हिस्ट्री वाला थीम बहुत ज्यादा रियल एंड बिलीवेबल है। नेगेटिव्स में यार कुछ लोग शायद मुझे माफ ना करें, लेकिन हाफ स्टार कटेगा खुद christopher nolan की वजह से। मुझे पर्सनली ऐसा फील हुआ उन्होंने oppenheimer को सिनेमैटिक विजन से कम देखा और पॉलिटिकल ड्रामा की तरह ज्यादा दिखाया।
मानो या ना मानो, बोलो या ना बोलो, टिकट के पैसे तो हमने बॉम्ब देखने के लिए खर्च किए थे ना, उसका सेटिस्फेक्शन फील हुआ नहीं। और आधा स्टार एमिली ब्लंट जैसी एक्ट्रेस को कहानी से साइडलाइन कैसे कर दिया गुरु? मतलब oppenheimer की लाइफ में सिर्फ पॉलिटिक्स थी क्या? प्रोफेशनल के अलावा पर्सनल लाइफ को क्यों एक्सप्लोर नहीं किया डिटेल में? इवन जो दिखाया भी वो सिर्फ काम से रिलेटेड था, इमोशंस कहाँ है फैमिली वाले। इसी चीज में मुझे रॉकेटरी एक स्टेप आगे लगती है, उसमें पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों जिंदगी का बैलेंस था और साइंस वाली चीजों को इतने इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाया कि छोटा बच्चा और बुढ़े अंकल दोनों को समझ आ जाए। इंडियन सिनेमा हैट्स ऑफ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.